गपूरी बहू शर्माजी है ना उनकी बेटी का जनम दिन है तुम भी चली जाना ठीक है मम्मी जी ये तो बता दो गिफ्ट में लएकर क्या जाना है आरे लेकर क्या जाना है ढाय सो का लिफाफा दे देना बस काफी है अरे मम्मी जी अच्छा लगीगा क्या पडोसी है हमारे, हमें कुछ बढ़ा लेकर जाना चाहिए अरे बहुतना काफी है जानती है आप, मेरे माई के में जब पडोस में किसी की बर्थडे होती थी न तो ममी कुछ न कुछ गोल्ड का ही दे कर भीजती थी पड़ो से के बर्थ डे मैं सोना कैसी बात है करती हो और नहीं तो क्या आपकी तरह थोड़ी ना अले फाफा पकड़ा दिया पिंकी शर्मा जी की बेटी के जनम दिन में चली जाती है अरे आज तो बड़ी सुन्दर लग रही हो साडी में जी मैं तो लहंगा फैन कर आने वाली थी मम्मी जी नहीं मानी अरे बेटा बर्ट्डे पार्टी में तो साडी चल जाती है मेरा मतलब कोई शादी थोड़ी ना है कैसे बात कर रहे हैं आपांटी जी मेरे मायकी में तो छोटे-छोटे फंक्शन भी हम लोग लहंगा बनवाते थे बुटिक से डिजाइन करवाकर चाहे पड़ोस पे किसी का जन्दिन हो मेरी मम्मी हमेशा बुटिक से नया लहंगा डिजाइन करवाती थी मैंने तो ऐसा कहीं नहीं देखा ये तो तुमने आज बड़े कमाल की बात बताई आरे जानी दीजी कोई बात नहीं और पताईए आपकी बेटी नजर नहीं आरी आरे भाबी मैं यहाँ हूँ ये देखी मेरा ड्रेस कैसा लग रहा है ठीक ही है मतलब बर्टी के हिसाब से थुड़ा हलका है न आरे भाबी इतना सुन्दर गाउन पैना है मैंने मैं न शादी से पहले अपने बर्टी पर हमेशा जरी वाला लेंगा पैना करती थी यही मैं तुम्हारी ममी को भी बता रही थी उसके बाद केक काटने का प्रोग्राम शुरू होता है साब लोग इखटे हो जाते हैं शर्मा जी की बेटी का केक देख कर पिंकी से रहा नहीं जाता उसके अंदर का गपोड़ी बाज बहार निकल कर आ जाता है आरे इतना छोटा सा केक अरे बेटा मैं मानू की हिसाब से ही है जितने लोग इतना बढ़ा केक आंटी जी कम से कम चार या पांच मन्जिल वाला केक तो बनाना चाहिए था आपकी बेटी का बढ़ड़ी रोज रोज थोड़ी ना आता है मेरे बढ़ड़ी पर हमेशा पापा चार केक बनवाते थे सारे केक चार-चार मन्जिल के होते थे वहाँ पर सारे लोग उमा जी के मौहले के ही थे और वो पिंकी के गप्पे माने की आदत से अच्छी तरह वाकेफ थे इसलिए सब लोग उसकी बात सुनकर हसने लगे लेकिन किसी ने पिंकी से कुछ नहीं कहा एक दिन सुबह सुबह पिंकी ने अपनी सास से कहा ममी जी फ्लाइट से आ रहे है कल शाम को चार बजी की फ्लाइट है फ्लाइट लेकिन बिटा तेरा माय का तो यहां से दो घंटे की दूरी पर है तेरे ममी पपा फ्लाइट से कब से आने लगे अरे ममी जी आपको पता नहीं है मेरे ममी पापा ना आदे घंटे की दूरी के लिए भी फ्लाइट का टिकेट बुक करवाती है अरे गपे थोड़े कम मारा करो बहू कोई फ्लाइट से तब आएगा ना जब यहां पर ऐरपोट होगा तुम्हारी ममी क्या उड़कर आएगी घर में अरे हां ममी जी मैं तो भूली गई थी वो क्याना मेरे ममी पापा हमेश़ फ्लाइट से ही ट्राबल करते हैं तो मेरे दिमाग से ही निकल गया था अगले दिन पिंकी के मम्मी और पापा पिंकी से मिलने के लिए उसके घर आते हैं आईए आईए जी आपका बहुत-बहुत स्वागत है और सम्दन जी हमारी बेटे की कोई शिकार तो नहीं न ठीक से संबाल लिया है न आपका घर अरे मेरी बहुत समझदार है घर का काम बहुत अच्छे तरीके से करती है बस थोड़ा ज्यादा बोलने की आदत है उसे आपको परिशान करती होगी न बात तो आपकी सही है उसकी थोड़ा ज्यादा नहीं बहुत ज्यादा बोलने की आदत है लेकन कोई बात नहीं, आपकी बेटी दिल के बहुत अच्छी है, बस थोड़ा बोलती ही तो ज्यादा है, तिंकी बेटा, इधर आओ, देखो तुम्हारे मम्मी पापा आए है, तुमने इनके लिए खाना तो बना लिया ना? वो क्या है न ममी जी अपसी बात कहनी थी? हाँ, बोलो बहुत क्या बात है, डर्ने की कोई सवरुत नहीं वो ममी जी मैंने सुचया ममी पापा आए है, तुखाना बाहर से मंगवा लिती हूँ अरे कोई बात नहीं बिटा, वैसे भी तुम किचन में काम करने लग जाती ही, तो अपने ममी पापा से बात कप करती बहुत अच्छा किया, अब तुम अपने ममी पापा के साथ बाढ़ कर आराम से बात करो, मैं अंदर चाती हूँ शाम का वक्त, जैसे ही दरवाजिक की घंटी बजी, तीन-चार लोग हाथों में खाने की बहुत सारे पैकेट लेकर उमाजी की घर पाँच गया अरे भई, कौन है आप लोग, लगता है गलत पते पर आ गए नहीं नहीं, बाजी, हम तो खाने का ओर्डर डिलिवर करने आया है, यहीं से बुकिंग मिली थी आरे नहीं नहीं, आपको कोई गलत पहमी हुई है, हमारी यहां तो दो ही मैमाना है आपके हाथ के पैकेट देखकर लगता है, इसमें पचास लोगों का खाना है बाजी अपने सही समझा, खाना तो इसमें पचास लोगों का ही है, क्योंकि हमें ओर्डर यहीं से पचास लोगों का मिला है अरे लेकिन इतना सारा खाना, कहीं मेरे बहुन अपनी गप माननी की आदत के चलते ऐसा तो नहीं करती है यह खाना आप रख लिजे और हमें अमारे पैसे दे दीजे अच्छा, वैसे कितने का बिल बना है? ज्यादा नहीं बस दस जजार दे दीजे उन लोगों की बात सुनकर उमा जी पिंकी को आवाज दे कर वहां बुलाती है जैसे ही पिंकी वहां आती है खुश होते हुए उन लोगों को वहां पर खाना रखने के लिए कहती है अरे इतना सारा खाना क्यों मंगवाया बहू? हरे मम्मी जी मैंने आपको बताया तो था मम्मी पापा आये हैं तो मैं खाना बाहर से मंगवा रही हूँ ये बात सही है बेटा लेकिन दो लोगों के लिए पचास लोगों का खाना? हरे मम्मी जी कुछ कम पर जाए तो अच्छे थोड़ी न लगता है और मेरे मायके में तो ऐसा ही होता है एक्स्ट्रा खाना मंगवा आते हैं हम लोग तब ही पिंकी के ममी और पापा वहां पर आते हैं और बेटा एक्स्ट्रा खाना मंगवा आने का मतलब यह थोड़ी न होता है कि दो लोगों के खाने के लिए पचास लोगों का खाना मंगवा लो और बेटा तुम्हारी गप मानने की आदत के चलती दस हजार का भी लाया है तुम्हें नहीं लगता ये गलत है देखो बहू बढ़ा चड़ा कर बाते करना अपनी जगा लेकिन इतनी बड़ी बड़ी फैंक में अभी गलत है न पहली बात तो इतने सारे पैसे लगे और दूसरी बात खाना वेस्ट होगा आप लोग ठीक कहते हैं मैं आज की बाद अपनी सादत को कंच्रोल करने की कोशिश करूँगी और अपसे गप थुड़ी कम मारा करूँगी पिंगी की बात सुनकर सब लोग हसने लगे गपोडी बहु उमा जी की बहु पिंकी को गप्पे माने के बहुत आदत थी वो जब भी किसी के बारे में बाते करती तो बड़े बड़े गप्पे फेका करती आज पास के सब लोगों को पता था कि पिंकी बहुत बड़ी गपोडी बाज है लोग उसकी बात पर विश्वास नहीं किया करते थे लेकिन हाँ, उसकी बाते सुन सुन कर हसते बहुत थे अरे बहु, पडोस वाली शर्मा जी है ना उनकी बेटी का जनम देना, तुम भी चली जाना ठीक है ममी जी, ये तो बता दो गिफ्ट में लेकर क्या जाना है अरे लेकर क्या जाना है, ढाए सो का लिफाफा दे दे ना, बस काफी है अरे ममी जी, अच्छा लगीगा क्या, पडोसी है हमारे, हमें कुछ बड़ा लेकर जाना चाहिए अरे बहु, इतना काफी है जानती हैं आप, मेरे माई के में जब पडोस में किसी की बर्थडे होती थी ना, तो ममी कुछ न कुछ गूल्ड का ही दे कर भीजती थी पडोसी के बर्थडे मैं सोना, कैसी बात है करती हूँ और नहीं तो क्या, आपकी तर थोड़ी ना अले फाफा पकड़ा दिया पिंकी शर्मा जी की बेटी के जनम दिन में चली जाती है अरे, आज तो बड़ी सुन्दर लग रही हो साडी में जी, मैं तो लेंगा फैन कर आने वाली थी, मम्मी जी नहीं मानी अरे, बेटा, बर्ड़े पार्टी में तो साडी चल जाती है मेरा मतलब, कोई शादी थोड़ी ना है कैसे बात कर रहे हैं, आपांटी जी? मेरे मायकी में तो छोटे-छोटे फंक्शन भी हम लोग लेंगा बनवाते थे बुटिक से डिजाइन करवाकर, चाहे पड़ोस पे किसी का जन्दिन हो मेरी मम्मी हमेशा बुटिक से नया लेंगा डिजाइन करवाती थी मैंने तो ऐसा कहीं नहीं देखा ये तो तुमने आज बड़े कमाल की बात बताई आरे, जाने दीजे, कोई बात नहीं और पताईए, आपकी बेटी नजर नहीं आ रही अरे, भाबी, मैं यहाँ हूँ ये देखी, मेरा ड्रेस कैसा लग रहा है ठीक ही है, मतलब बर्टी के हिसाब से थुड़ा हलका है ना अरे, भाबी, इतना सुन्दर गाउन पैना है मैंने मैं ना, शादी से पहले अपने बर्टी पर हमेशा जरी वाला लेंगा पैना करती थी यही, मैं तुम्हारी ममी को भी बता रही थी उसके बाद, केक काटने का प्रोग्राम शुरू होता है साब लोग इखटे हो जाते हैं शर्मा जी की बेटी का केक देख कर पिंकी से रहा नहीं जाता उसके अंदर का गपोड़ी बाज बहार निकल कर आ जाता है आरे, इतना छोटा सा केक अरे बेटा, मैं मानू की हिसाब से ही है जितने लोग इतना बड़ा केक आंटी जी, कम से कम चार या पांच मन्जिल वाला केक तो बनाना चाहिए था आपकी बेटी का बड़ी रोज रोज थोड़ी ना आता है मेरे बड़ी पर हमेशा पापा चार केक बनवाते थे सारे केक चार-चार मन्जिल के होते थे वहाँ पर सारे लोग उमा जी के मौहले के ही थे और वो पिंकी के गप्पे माने की आदत से अच्छी तरह वाकेफ थे इसलिए सब लोग उसकी बात सुनकर हसने लगे लेकिन किसी ने पिंकी से कुछ नहीं कहा एक दिन सुबह सुबह पिंकी ने अपनी सास से कहा ममी जी फ्लाइट से आ रहे है कल श्राम को चार बजी की फ्लाइट है फ्लाइट लेकिन बिटा तेरा माय का तो यहां से दो घंटे की दूरी पर है तेरे ममी पापा फ्लाइट से कब से आने लगे अरे ममी जी आपको पता नहीं है मेरे ममी पापा ना आदे घंटे की दूरी के लिए भी फ्लाइट का टिकेट बुक करवाती है अरे गपे थोड़े कम मारा करो बहू कोई फ्लाइट से तब आएगा ना जब यहां पर ऐरपोट होगा तुम्हारे ममी क्या उड़कर आएगी घर में? अरे हां ममी जी मैं तो भूली गई थी वो क्याना मेरे ममी पापा हमेशा फ्लाइट से ही ट्राबल करते हैं तो मेरे दिमाग से ही निकल गया था अगले दिन पिंकी के मम्मी और पापा पिंकी से मिलने के लिए उसके घर आते हैं आईए आईए जी आपका बहुत बहुत स्वागत है और समधन जी हमारी बेटे की कोई शिकार तो नहीं न ठीक से संबाल लिया है न आपका घर अरे मेरी बहुत समझदार है घर का काम बहुत अच्छे तरीके से करती है बस थोड़ा ज्यादा बोलने की आदत है उसे आपको परेशान करती होगी न बात तो आपकी सही है उसकी थोड़ा ज्यादा नहीं बहुत ज्यादा बोलने की आदत है लेकन कोई बात नहीं, आपकी बेटी दिल के बहुत अच्छी है, बस थोड़ा बोलती ही तो ज्यादा है, तिंकी बेटा, इधर आओ, देखो तुम्हारे मम्मी पापा आए है, तुमने इनके लिए खाना तो बना लिया ना? वो क्या है न ममी जी अपसी बात कहनी थी? हाँ, बोलो बहुत क्या बात है, डर्ने की कोई सवरुत नहीं वो ममी जी मैंने सुचया ममी पापा आए है, तुखाना बाहर से मंगवा लिती हूँ अरे कोई बात नहीं बिटा, वैसे भी तुम किचन में काम करने लग जाती ही, तो अपने ममी पापा से बात कप करती बहुत अच्छा किया, अब तुम अपने ममी पापा के साथ बाढ़ कर आराम से बात करो, मैं अंदर चाती हूँ शाम का वक्त, जैसे ही दरवाजिक की घंटी बजी, तीन-चार लोग हाथों में खाने की बहुत सारे पैकेट लेकर उमाजी की घर पाँच गया अरे भई, कौन है आप लोग, लगता है गलत पते पर आ गए नहीं नहीं, बाजी, हम तो खाने का ओर्डर डिलिवर करने आया है, यहीं से बुकिंग मिली थी आरे नहीं नहीं, आपको कोई गलत पहमी हुई है, हमारी यहां तो दो ही मैमाना है आपके हाथ के पैकेट देखकर लगता है, इसमें पचास लोगों का खाना है बाजी अपने सही समझा, खाना तो इसमें पचास लोगों का ही है, क्योंकि हमें ओर्डर यहीं से पचास लोगों का मिला है अरे लेकिन इतना सारा खाना, कहीं मेरे बहुन अपनी गप माननी की आदत के चलते ऐसा तो नहीं करती है यह खाना आप रख लिजे और हमें अमारे पैसे दे दीजे अच्छा, वैसे कितने का बिल बना है? ज्यादा नहीं बस दस जजार दे दीजे उन लोगों की बात सुनकर, उमा जी पिंकी को आवाज दे कर वहां बुलाती है जैसे ही पिंकी वहां आती है, खुश होते हुए उन लोगों को वहां पर खाना रखने के लिए कहती है अरे इतना सारा खाना क्यों मंगवाया बहू? हरे मम्मी जी, मैंने आपको बताया तो था मम्मी पापा आये हैं, तो मैं खाना बाहर से मंगवा रही हूँ ये बात सही है बेटा, लेकिन दो लोगों के लिए पचास लोगों का खाना? हरे मम्मी जी, कुछ कम पर जाए तो अच्छे थोड़ी न लगता है और मेरे माय के में तो ऐसा ही होता है, एक्स्ट्रा खाना मंगवा आते हैं हम लोग तब ही पिंकी के मम्मी और पापा वहाँ पर आते हैं और बेटा, एक्स्ट्रा खाना मंगवा आने का मतलब ये थोड़ी न होता है कि दो लोगों के खाने के लिए पचास लोगों का खाना मंगवा लो और बेटा, तुम्हारी गप मानने की आदत के चलती दस हजार का भी लाया है तुम्हें नहीं लगता ये गलत है देखो बहू, बढ़ा चड़ा कर बाते करना अपनी चका लेकिन इतनी बड़ी-बड़ी फैंक में अभी गलत है न पहली बात तो इतने सारे पैसे लगे और दूसरी बात खाना वेस्ट होगा आप लोग ठीक कहते हैं, मैं आज की बाद अपनी सादत को कंच्रोल करने की कोशिश करूँगी और अपसे गप थुड़ी कम मारा करूँगी पिंकी की बात सुनकर सब लोग हसने लगे गपोडी बहु उमा जी की बहु पिंकी को गपे माने की बहुत आदत थी वो जब भी किसी के बारे में बाते करती तो बड़े बड़े गपे फेका करती आज पास के सब लोगों को पता था कि पिंकी बहुत बड़ी गपोडी बाज है लोग उसकी बात पर विश्वास नहीं किया करते थे लेकिन हाँ, उसकी बाते सुन सुन कर हसते बहुत थे अरे बहु, पडोस वाली शर्मा जी है ना उनकी बेटी का जनम देना, तुम भे चली जाना ठीक है ममी जी, ये तो बता दो गिफ्ट में लेकर क्या जाना है अरे लेकर क्या जाना है, ढाए सो का लिफाफा दे दे ना, बस काफी है अरे ममी जी, अच्छा लगीगा क्या, पडोसी है हमारे, हमें कुछ बड़ा लेकर जाना चाहिए अरे बहु, इतना काफी है जानती हैं आप, मेरे माई के में जब पडोस में किसी की बर्थडे होती थी ना, तो ममी कुछ न कुछ गोल्ड का ही दे कर भीजती थी पडोसी के बर्थडे मैं सोना, कैसी बात है करती हो और नहीं तो क्या, आपकी तर थोड़ी ना अले फाफा पकड़ा दिया पिंकी शर्मा जी की बेटी के जनम दिन में चली जाती है अरे, आज तो बड़ी सुन्दर लग रही हो साडी में जी, मैं तो लहेंगा फैन कर आने वाली थी, ममी जी नहीं मानी अरे बेटा, बर्थडे पार्टी में तो साडी चल जाती है मेरा मतलब, कोई शादी थोड़ी ना है कैसे बात कर रहें हैं आपांटी जी मेरे मायकी में तो छोटे-छोटे फंक्शन भी हम लोग लहेंगा बनवाते थे बुटिक से डिजाइन करवाकर, चाहे पड़ोस पे किसी का जनम दिन हो मेरी ममी हमेशा बुटिक से नया लहेंगा डिजाइन करवाती थी मैंने तो ऐसा कहीं नहीं देखा ये तो तुमने आज बड़े कमाल की बात बताई आरे जाने दीजे, कोई बात नहीं और पताईए, आपकी बेटी नजर नहीं आ रही अरे भाबी, मैं यहाँ हूँ ये देखी मेरा ड्रेस कैसा लग रहा है ठीक ही है, मतलब बड़े के हिसाब से थुड़ा हलका है न अरे भाबी, इतना सुन्दर गाउन पैना है मैंने मैं न, शादे से पहले अपने बर्ड़े पर हमेशा जरी वाला लेंगा पैना करती थी यही, मैं तुम्हारी ममी को भी बता रही थी उसके बाद, केक काटने का प्रोग्राम शुरू होता है साब लोग इखटे हो जाते हैं शर्मा जी की बेटी का केक देख कर पिंकी से रहा नहीं जाता उसके अंदर का गपोडी बाज बहार निकल कर आ जाता है आरे, इतना छोटा सा केक अरे बेटा, मैं मानू की हिसाब से ही है जितने लोग इतना बड़ा केक आंटी जी, कम से कम चार या पांच मन्जिल वाला केक तो बनाना चाहिए था आपकी बेटी का बड़ी रोज रोज थोड़ी ना आता है मेरे बड़ी पर हमेशा पापा चार केक बनवाते थे सारे केक चार-चार मन्जिल के होते थे वहाँ पर सारे लोग उमा जी के मौहले के ही थे और वो पिंकी के गप्पे माने की आदत से अच्छी तरह वाकिफ थे इसलिए सब लोग उसकी बात सुनकर हसने लगे लेकिन किसी ने पिंकी से कुछ नहीं कहा एक दिन सुबह सुबह पिंकी ने अपनी सास से कहा करशाम को चार बजी की फ्लाइट है पाल फ्लाइट लेकिन तेरा माय अका थो यहां से दो घंटे की दूरी पर है तेरे ममी पापा फ्लाइट से कबसे आने लगे आरे mic-जी आपको पता नहीं है मेरे ममी पपा ना आदे घंटे की दूरी के लिए भी फ्लाइट का टिकेट बुक करवाती है अरे गपे थोड़े कम मारा करो बहू कोई फ्लाइट से तब आएगा ना जब यहाँ पर एरपोट होगा तुम्हारी ममी क्या उड़ कर आएगी घर में? अरे हाँ ममी जी मैं तो भूली गई थी वो क्याना मेरे ममी पपा हमेशा फ्लाइट से ही ट्राबल करते हैं तो मेरे दिमाग से ही निकल गया था अगले दिन पिंकी के ममी और पापा पिंकी से मिलने के लिए उसके घर आते हैं आईए आईए जी आपका बहुत बहुत स्वागत है और सम्दन जी हमारी बेटी की कोई शिकार तो नहीं न ठीक से संबाल लिया है न आपका घर अरे मेरी बहुत समझदार है घर का काम बहुत अच्छे तरीके से करती है बस थोड़ा ज्यादा बोलने की आदत है उसे आपको परेशान करती होगी न बात तो आपकी सही है उसकी थोड़ा ज्यादा नहीं बहुत ज्यादा बोलने की आदत है लेकिन कोई बात नहीं, आपकी बेटी दिल के बहुत अच्छी है, बस थोड़ा बोलती ही तो ज्यादा है, तिंकी बेटा, इधर आओ, देखो तुम्हारे ममी पापा आए है, तुमने इनके लिए खाना तो बना लिया ना? वो क्या है ना ममी जी अपसी बात कहनी थी? हाँ, बोलो बहुत क्या बात है, डर्ने की कोई सवरुत नहीं वो, ममी जी मैंने सुचया ममी पापा आए है, तुखाना बाहर से मंगबा लीती हूँ अरे कोई बात नहीं बिटा, वैसे भी तुम किचन में काम करने लग जाती ही, तो अपने ममी पापा से बात कप करती बहुत अच्छा किया, अब तुम अपने ममी पापा के साथ बाढ़ कर आराम से बात करो, मैं अंदर चाती हूँ शाम का वक्त, जैसे ही दरवाजे की घंटी बजी, तीन-चार लोग हाथों में खाने की बहुत सारे पैकेट लेकर उमाजी की घर पाँच गया अरे भई, कौन है आप लोग, लगता है गलत पते पर आ गए नहीं नहीं, बाजी, हम तो खाने का ओर्डर डिलिवर करने आये हैं, यहीं से बुकिंग मिली थी आरे नहीं नहीं, आपको कोई गलत पहमी हुई है, हमारी यहां तो दो ही मैमाना है आपके हाथ के पैकेट देखकर लगता है, इसमें पचास लोगों का खाना है बाजी अपने सही समझा, खाना तो इसमें पचास लोगों का ही है, क्योंकि हमें ओर्डर यहीं से पचास लोगों का मिला है अरे लेकिन इतना सारा खाना, कहीं मेरे बहुन अपनी गप माननी की आदत के चलते ऐसा तो नहीं करती है यह खाना आप रख लिजे और हमें अमारे पैसे दे दीजे अच्छा, वैसे कितने का बिल बना है? ज्यादा नहीं बस दस जजार दे दीजे उन लोगों की बात सुनकर उमा जी पिंकी को आवाज दे कर वहां बुलाती है जैसे ही पिंकी वहां आती है खुश होते हुए उन लोगों को वहां पर खाना रखने के लिए कहती है अर इतना सारा खाना क्यों मंगवाया बहू? हरे मम्मी जी मैंने आपको बताया तो था मम्मी पापा आये हैं तो मैं खाना बाहर से मंगवा रही हूँ ये बात सही है बेटा लेकिन दो लोगों के लिए पचास लोगों का खाना? हरे मम्मी जी कुछ कम पर जाए तो अच्छे थोड़ी न लगता है और मेरे माय के में तो ऐसा ही होता है एक्स्ट्रा खाना मंगवा आते हैं हम लोग तब ही पिंकी के मम्मी और पापा वहाँ पर आते हैं और बेटा एक्स्ट्रा खाना मंगवा आने का मतलब ये थोड़ी न होता है कि दो लोगों के खाने के लिए पचास लोगों का खाना मंगवा लो और बेटा तुम्हारी गप मानने की आदत के चलते दस हजार का भी लाया है तुम्हें नहीं लगता ये गलत है देखो बहू बढ़ा चड़ा कर बाते करना अपनी चका लेकिन इतनी बड़ी बड़ी फैंक में अभी गलत है न पहली बात तो इतने सारे पैसे लगे और दूसरी बात खाना वेस्ट होगा आप लोग ठीक कहते हैं मैं आज की बाद अपनी सादत को कंच्रोल करने की कूशिश करूँगी और अपसे गप थुड़ी कम मारा करूँगी पिंकी की बात सुनकर सब लोग हसने लगे झाल